मेरे अन्दाज और तरन्नुम से पथरों के भी दिल पिघलते हैं मेरे अन्दाज और तरन्नुम से पथरों के भी दिल पिघलते हैं जाने क्यों लोग मुझे से जलते हैं के छाज़नी से चाज़नी शरंबना बना देते हैं मैं आप नए अंदाज में सुनें परते हैं समात फरस्मयए आधाओ सजदे की तेरे कोई भी कीमत नहीं रहे दिल में अगर खुलूस की नियत नहीं रहे सजदे की तेरे कोई भी कीमत नहीं रहे दिल में अगर खुलूस की नियत नहीं रहे करते जो आज तूध से पानी अलग अलग करते जो आज तूध से पानी अलग अलग इस मुल्क में अब ऐसी अदालत नहीं रहे बहुत बहुत शुक्रिया और में 4 मिद्स आप तक पहुंचाती हूँ मैं UPCI हूँ पढ़ते हूँ समात फर्माया दीब है तेरा नफुरत वाला अर दीप है तेरा नफरत वाला, दीप है तेरा नफरत वाला, देखे कब तक जलता है, कोई पताते उस पागल को सूरज भी तोड़ी अर फिर आनो शर्दात को हमने आते जाते देखा है, यूबी में देखेंगे हम अर यूबी में देखेंगे हम कब तक बुल्डोजर चलता है, यूबी में देखेंगे हम कब तक बुल्डोजर चलता है, दीब है तेरा नपुरत वाला बहुत बहुत शुक्यां बहुत ही संजीत की के साथ सुन रहे हैं लेकिन माशालिला बहुत अच्छा सुन रहे हैं अल्ला सलामत रखे आप सबको मैं पढ़ती हूँ समान फरमाई कि मेरे दिल की सफाई करते हो आमेड भाई दिल की सफाई करते हो जब भी तुम बेवफाई करते हो दूर होना है गर तो हो जाओ तुम मेरी क्यों बुराई करते हो बात बहुत शुक्रिया और मैं गतल का मतला दो तिर शेर तहत में पढ़ते हो कि बता दो जाने जानना छोड़ दू क्या बता दो जाने जाना छोड़ दो क्या मैं खुलकर मुस्कुराना छोड़ दो क्या बता दो जाने जाना छोड़ दो क्या मैं खुलकर मुस्कुराना छोड़ दो क्या और चुभन होती है तुझको रोशनी से चुभन होती है तुझको रोशनी से तो क्या में जगमगाना छोड़ दो क्या बता दो जाने जाना छोड़ दो क्या कोई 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 सुनता नहीं है सोच कर ये कोई सुनता नहीं है सोच कर ये गजल अच्छी सुनाना छोड़ दो क्या कोई सुनता नहीं है सोच कर ये गजल अच्छी सुनाना छोड़ दो क्या और ये भी शेयर यू है कि पढ़ती हूँ उठा कर अब वफादारी का पर्चम उठा कर अब वफादारी का पर्चम मैं उर्दू का घराना छोड़ दो क्या उठाकर अब वफादारी का पर्चम मैं उर्दू का घराना छोड़ू क्या बहुत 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 शुपिया और चैनलिसे में आप तक पहुचाती हो कि बिल्कुल बिल्कुल पढ़ते हो कि छुपाना नहीं तुम बताओ ना मुझको अन्वर भाई पढ़ती हूँ भाई आपकी द्वाए चाहते हूए चुपाना नहीं तुम बताओ ना मुझको जमाने को कैसे खबर लग गई है कहीं दिन से तकराद तुम कर रहे हो महबद को जखकी नजर लग गई है बहुत बहुत शुक्या आईए मैं आउ गिजल का मतलब कुछ शेर आप तर पहुचाती है मैं गीत पढ़ूंगे इंशालला पढ़ती हूं समाथ फरमाए गीत पढ़ू भई एक बार तालियू से मुझे बताएं कि आप गीत सुनना चाहते हैं मैं चंदा की चादनी चंदा की चादनी छत पर से धूम मचा दूँगी जितने भी हैं फैन हमारे अर जितने भी हैं फैन हमारे सब के होश उड़ा दूँगी मैं चंदा की चादनी दर्या क्या है खाड़ी क्या जंगल क्या आबाती क्या अपने हुस्न की जादू से मैं अर अपने हुस्न की जादू से दर्या में आग लगा दूँगी मैं चंदा की चादनी छतपर से धूम मचा दूँगी मैं चंदा की चादनी अब मुझे अपने लिए खुद निजामत करना होगा खुद शेयर पढ़ना होगा आप जानते हैं कि लोग किस तरह से रहते हैं आप मुझे तालियों से होसला बढ़ाए जी बिल्कुल पढ़ते हैं जी बहुत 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 पढ़ते हों तेरा एक इशारा मिल जाए मैं दोड़ी दोड़ी आउंगे तेरा एक इशारा मिल जाए मैं दोड़ी दोड़ी आउंगे तेरी खातिर जाने जाना एक दिन हस्त हुए मर जाउंगे तु मुझे अपना बना ले दिल पर तु मुझे अपना बना ले दिल पर मैं तुझे अपना बना लोंगे तिरा एक इशारा मिल जाए में दोड़ी दोड़ी आओंगे बहुत बहुत शुक्या गित का मुखडा और एक बंद आप तक पहुचाती हूं समात फर्माएं तनहाई में मिलना तुम तनहाई में मिलना तुम एक काम जरूरी है राधा के लिए जैसे घंशाम जरूरी है राधा के लिए जैसे घंशाम जरूरी है बरदहाँ वालों आपकी हवाले से बंद पहुचाती हूं समात फर्माएं जब भी तुब कारिगा में तोड़ी चली आओंगे साथ तेरे प्यार का में गीत गुन गुनाओंगे तू है मेरा मैं हूँ तेरे सब को बताओंगे साथ तेरे प्यार का में गीत गुन गुनाओंगे बर्धावालों जीने के लिए मेरे तेरा नाम जरूरी है राधा के लिए जैसे धन शाम जरूरी है बहुत बहुत शुक्या एभी बंद आप तक पहुचाते हों शाम धल छट पे तू मिलने नहीं आता है बोलना एचाद मुझे क्यूं तू सताता है आधी रात होते ही तू छट पे बूलाता है बोलना एचाद मुझे क्यूं तू सताता है मिलने के लिए थोड़ा आराम जरूरी है राधा के लिए जैसे घंशाम जरूरी है बहुत बूछ करें आधी भी क्राद मुझे क्यू नहीं चाद मुझे करें झाल झाल